आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel mom dad and baby में और आज हम लोग बात करने वाले हैं pregnancy me aam khana चाहिए ya nhi. Pregnancy के दौरान डाइट को लेकर महिलाओं को बहुत सतर्क रहना चाहिए। क्या खाना है और क्या नहीं खाना चाहिए, इस तरह के सवाल मन में बहुत आते हैं। गर्भावस्था में आम के सेवन को लेकर भी कई तरह के राय हैं। इसे लेकर सच क्या है, आइए इस वीडियो में जानते हैं। प्रेगनेंसी में खान पान का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। इस दौरान जरा सी लापरवाही का भी बड़ा नुकसान हो सकता है। गर्भावस्था में क्या खाना चाहिए, इस बात को लेकर गर्भवती महिलाएं बहुत परेशान रहती है। वहीं प्रेगनेंसी में कौन सा फल खा सकते हैं, ये भी सवाल मन में उठता रहता है। कई गर्भवती महिलाएं ये भी जानना चाहती है कि गर्भावस्था में आम खाना चाहिए या नहीं। आज इस वीडियो में हम आपको यही बताने जा रहे हैं pregnancy me aam khana चाहिए कि नहीं। इससे पहले कि आप हमारे वीडियो की भावनाओं में खो जाएं, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही अच्छी टिप्स लेकर आती रहती हूँ और हेल्थ रिलेटेड सारी वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। गर्भावस्था में पके आम खाने से कई लाभ मिलते हैं, लेकिन आपको इनका अधिक मात्रा में सेवन नहीं करना चाहिए। ये विटामिन ए, बी सिक्स और सी से युक्त होते हैं, जो गर्भावस्था के दौरान महिलाओं को जरूरी पोषण प्रदान करते हैं। आम में फॉलिक एसिड, पोटेशियम और आयरन भी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। ऐसा माना जाता है pregnancy me aam खाने से शरीर का तापमान बढ़ जाता है, लेकिन इस बात का कोई प्रमाण नहीं है। आम एनर्जी और एंटीऑक्सीडेंट का उत्तम स्रोत होता है, जो कि गर्भावस्था के समय बहुत ज़रूरी है। रासायनिक रूप से पके हुए आम न खरीदें, जिसे कार्बन से पका हुआ आम कहा जाता है। हमेशा मौसमी फल ही खाने चाहिए। हालांकि डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही आपको अपने आहार में आम को शामिल करना चाहिए। pregnancy me aam खाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं, ये भी जान लीजिए। आम खाने से प्रेगनेंसी में काफ़ी हद तक जी मितली में राहत मिलती है। हर रोज एक आम खाने से लाल रक्त कोशिकाओं की संख्या बढ़ती है, जिससे अनीमिया का खतरा कम हो जाता है। आम में फॉलिक एसिड प्रचुर मात्रा में होता है, जिससे गर्भावस्था के दौरान भ्रूण के विकास में मदद मिलती है। पहली तिमाही में आम भ्रूण के तंत्रिका तंत्र के विकार में मदद करता है। आम डाइटरी फाइबर का भी अच्छा स्रोत है, जो कि पाचन को ठीक रखता है और प्रेगनेंसी में कब्ज होने से रोकता है। इसके अलावा आम खाने से 9 महीने से पहले प्रसव से सुरक्षा मिलती है। शिशु के दांत और हड्डियों का विकास होता है। हाई ब्लड प्रेशर और प्रीक्लेम्पसिया का खतरा भी कम हो जाता है। चलिए बात करते हैं आम खाने से क्या होता है। प्राकृतिक रूप से पके आम खाने का कोई गंभीर नुकसान नहीं होता, लेकिन रासायनिक रूप से पके आमों में कैल्शियम कार्बाइड हो सकता है, जिससे मां और शिशु को नुकसान हो सकता है। इससे मां को दस्त, बार-बार मूड बदलने, सिर चकराने, सिर दर्द, दौरे पड़ने, नींद की कमी और हाथ पैरों में झंझनाहट महसूस हो सकती है। गर्भावस्था में कितने आम खा सकते हैं?
आम कैलोरी से प्रचुर होता है, लेकिन ये एनर्जी का भी अच्छा स्रोत होता है। प्रेगनेंसी में खास तौर पर तीसरे चरण में महिलाओं को एनर्जी की बहुत ज़रूरत होती है। अगर डॉक्टर आपको अपने आहार में कैलोरी की मात्रा बढ़ाने के लिए कहते हैं तो आपको आम को अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए। हालांकि आपको एक दिन में एक से ज़्यादा आम इस समय नहीं खाना चाहिए। आम खाने से पहले क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए ये भी जान लीजिए। आम खाने से पहले उसे अच्छी तरह से धो लें। आम का छिलका उतार कर ही खाएं, इससे विषाक्त पदार्थों के शरीर में जाने का खतरा कम हो जाता है। आम को काटने वाले चाकू और कटिंग बोर्ड को हमेशा साफ रखें ताकि कोई भी गंदगी आप तक ना पहुंच सके। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सबका एक सब्सक्राइब हमारा तहे दिल से आपका शुक्रिया। हेल्थ रिलेटेड सारी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, चाहे वो बच्चे से रिलेटेड हो या बुजुर्ग से रिलेटेड, बचपन से लेकर पचपन तक आपको सारी वीडियो हेल्थ की मेरे चैनल पे मिल जाएगी, कहीं और जाने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप हमारे एक अच्छे से सदस्य बन जाएं।